तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बालक की कौन सी प्रवृत्ति उन्हें खेल खेलने में प्रवृत्त करती है? पहला ऑप्शन बाल सुलभता, दूसरा ऑप्शन बाल चपलता, तीसरा ऑप्शन है बालकों की स्वाभाविक प्रवृत्ति और लास्ट ऑप्शन है बालकों की प्रेरणाएं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बालकों की स्वाभाविक प्रवृत्ति उन्हें खेल खेलने में प्रवृत्त करती है।
जाते हैं दूसरे क्वेश्चन में, खेल के अंदर निम्नलिखित गुण पाए जाते हैं: रचनात्मक, स्वतंत्रता, आनंद की प्रवृत्ति, उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? खेल के अंदर कौन से गुण पाए जाते हैं? तो उपयुक्त सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों हम लोग जाते हैं तीसरे क्वेश्चन में, यहाँ देखते हैं क्या है। बालक को की शिक्षा पद्धति में अपना लिया गया है आगमन निगमनात्मक पद्धति, दूसरा बाल प्रेम पद्धति को, तीसरा बाल समूह पद्धति को और चौथा है बालकों की खेल पद्धति को। पहला है आगमन निगमनात्मक पद्धति को, बाल प्रेम पद्धति को, बाल समूह पद्धति को और बालकों की खेल पद्धति को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों तीन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? बालकों की खेल पद्धति को, यानी ऑप्शन नंबर डी। अब चौथे क्वेश्चन में जाते हैं, खेल आधारित शिक्षण पद्धतियां प्रमुख रूप से योगदान है बालक केंद्रित प्रवृत्ति का, शिक्षक केंद्रित प्रवृत्ति का, विद्यालय केंद्रित प्रवृत्ति का, गृह केंद्रित प्रवृत्ति का। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? बाल केंद्रित प्रवृत्ति का, शिक्षक केंद्रित प्रवृत्ति का, विद्यालय केंद्रित प्रवृत्ति का, गृह केंद्रित प्रवृत्ति का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, बाल केंद्रित प्रवृत्ति का। चलते हैं पांचवें क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन ही एक खेल की विशेषता नहीं है? बाल खेल बालकों की जन्मजात प्रवृत्ति है, खेल का एक आनंददायक प्रवृत्ति है, खेल सकारात्मक प्रवृत्ति है, खेल दमनात्मक प्रवृत्ति है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पर मैं बताऊं दोस्तों छठा क्वेश्चन क्या है, खेल का संबंध प्राय होता है यथार्थ जगत से, काल्पनिक जगत से, उपयुक्त ए बी दोनों से, उपर्युक्त ए बी दोनों से नहीं। तो खेल का संबंध कैसे होता है दोस्तों? यथार्थ जगत से, काल्पनिक जगत से, उपर्युक्त ए बी दोनों से, उपर्युक्त ए बी दोनों से नहीं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
यानी उपयुक्त ए बी दोनों से, यानी यथार्थ जगत से भी और कल्पना जगत से भी। अब चलते हैं हम लोग दोस्तों सातवें क्वेश्चन में। लेजारस महोदय ने किस खेल सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? पुनर् पुनरावर्तन सिद्धांत, शक्तिशाली अधिवक्ता का सिद्धांत, शुद्धिकरण सिद्धांत, पुनर्रचनात्मक सिद्धांत। तो यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं दूंगा, इस क्वेश्चन को आप कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताना। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम लोग बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन में। बालक का हृदय खेलने में ऐसे रम जाता है जैसा किसी अन्य कार्य में नहीं, ऐसा प्रतीत होता है कि उसमें वह खोए हुए स्वर्ग की तलाश करता है। तो पहला ऑप्शन है स्टैनले हॉल के और सीलर के, हर्बर्ट स्पेंसर के और चौथा है पेस्टोलॉजी। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? पहला है स्टैनले हॉल के द्वारा, सीलर हॉल के द्वारा और ये हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा और पेस्टोलॉजी के द्वारा ये कहा गया। किसके द्वारा ये कहा गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा स्टैनले हॉल के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अब हम लोग नौवें क्वेश्चन की ओर रुख करते हैं। खेलों का निम्नलिखित में से कौन सा एक महत्व नहीं है? खेल बालकों की मूल्य प्रवृत्तियां का शोधन करते हैं, खेल बालकों का सामाजिक विकास करते हैं, खेल बालकों की अध्ययन आदतों को बर्बाद करते हैं, खेल बालकों का चारित्रिक उत्थान करते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी खेल बालकों की अध्ययन आदतों को बर्बाद करते हैं, यानी नौमा का सी होगा आंसर। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों दस नंबर में। स्वस्थ मस्तिष्क स्वस्थ शरीर में निवास करता है, इस संदर्भ में खेलों का महत्व है। शारीरिक विकास में, मानसिक विकास में, उपर्युक्त ए बी दोनों विकासों में और डी में उपर्युक्त में से किसी में भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? Option number C, A B दोनों विकासों में, यानी ए बी दोनों होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। हम लोग चलते हैं दोस्तों ग्यारहवें नंबर पे। और यहाँ पर मैं बता दूं दोस्तों, अगर आपको लगता है किसी क्वेश्चन में मैं गलत कर रहा हूँ तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता हूँ, मैं उसको फिर से खोजूंगा और आपको बताऊंगा सही आंसर। खेल का एक लाभ यह भी है कि वह बालकों को घर से बाहर रखते हैं, बालकों को विद्यालय के खाली घंटे में अनुशासित रखते हैं, अवकाश काल के उत्तम उपयोग को प्रोन्नत करते हैं, विद्यालय का नाम रोशन करते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, अवकाश काल के उत्तम प्रयोग को प्रोन्नत करते हैं।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियोज अच्छी लगे होंगे तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा शेयर भी ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों बारहवें क्वेश्चन में। खेलों द्वारा जो सामाजिक महत्व के गुण विकसित होते हैं वे हैं क्या हैं? प्रारंभ करता एवं नेतृत्व, संसाधन खोजी एवं तत्परता, सहयोग एवं स्पर्धा, उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी यानी उपर्युक्त सभी। इसका तेरहवां दोस्तों क्वेश्चन क्या है? नागरिकता के प्रशिक्षण के संदर्भ में खेल अपना योगदान देते हैं। पहला है प्रजातांत्रिक मूल्यों का खेलों में अनुसरण करके, पारस्परिक लड़ना झगड़ना आदि के स्वरूप में, खेल में बेईमानी एवं धोखाधड़ी के रूप में, खेल के नियमों का अनुपालन करके। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रजातांत्रिक मूल्यों का खेल में अनुसरण करके, यानी ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर चौदहवें क्वेश्चन में खेलों का सर्वश्रेष्ठ योगदान है आत्मानुशासन, एकाग्रता, तत्परता, तत्लीनता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आत्म अनुशासन। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों पंद्रहवें क्वेश्चन में। वाटरलू का युद्ध ईटन के खेल के मैदान में जीता गया था। लॉर्ड वेलिंगटन के इस वाक्य का आशय है। पहला, खेल का मैदान युद्ध के मैदान जैसा होता है। खेल के मैदान में सीखे गए नेतृत्व गुण युद्ध के मैदान में वरदान सिद्ध होते हैं। खेल के मैदान में तथा युद्ध के मैदान में हार जीत एक समान आनंद ग्रहण किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खेल का मैदान युद्ध के मैदान के जैसा होता है। और यहाँ पर दोस्तों हम लोग चलते हैं सोलहवें नंबर पे, स्पोर्ट्समैनशिप का अर्थ है खेलो खेलो खूब खेलो, खेलो हार जीत के लिए खेलो, खेलो केवल जीत के लिए खेलो, खेलो केवल प्रतिस्पर्धा के लिए खेलो। पहला खेलो खेलो खूब खेलो, खेलो हार जीत के लिए खेलो, खेलो केवल जीत के लिए खेलो, खेलो केवल प्रतिस्पर्धा के लिए खेलो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? खेलो खेलो खूब खेलो, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। विद्यालय के पाठ्यक्रम का संबंध है किससे संबंध है दोस्तों? केवल पुस्तकों को पढ़ाने से, केवल खेलकूद कराने से, उपर्युक्त ए बी दोनों की भली भांति सम्मिलित करने से, उपर्युक्त ए बी दोनों को नकारने से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए बी दोनों भली भांति सम्मिलित करने से, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर।
अठारह क्वेश्चन में हम लोग जाते हैं दोस्तों, विद्यालयों में खेल के मैदान तथा खेल का एक अनिवार्य घंटा होना चाहिए। आप इस कथन से से हैं पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत, आंशिक सहमत, कह नहीं सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पूर्ण सहमत, यानी ऑप्शन नंबर ए। क्रोमेनियस एक महान दार्शनिक थे जिन्होंने अपना योगदान दिया था। पहला ऑप्शन बालकों को खेल आधारित शिक्षा प्रदान करने में, बालकों को गणित का गुण प्रदान करने में, बालकों को बालकों की भांति पढ़ाने में, बालकों को वयस्क व्यक्तियों की भांति पढ़ाने में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए, बालकों को खेल आधारित शिक्षा प्रदान करने में। हम लोग चलते हैं दोस्तों बीसवें क्वेश्चन में। क्रोमेनियस के अनुसार बाल्यावस्था की शिक्षा को नाम दिया गया है वर्णा वर्णाला। दोस्तों हम लोग बीसवें नंबर पे जाते हैं। दोस्तों हम लोग बीसवें क्वेश्चन को देखते हैं। कोमेनियस कोमेनिमस के अनुसार बाल्यावस्था की शिक्षा को नाम दिया गया है वर्नाक्यूलर स्कूल, मातृ विद्यालय, जिम्नेजियम या एकेडमी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A, vernacular school, option number A. हम लोग चलते हैं इक्कीस में। कामेनियस द्वारा रचित कौन सी पुस्तक है? Schola Ludus, Education and Democracy, Republic, Didactic Education. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Schola Ludus, यानी ऑप्शन नंबर ए। बाईसवां क्वेश्चन में हम लोग जाते हैं। रूसो को दार्शनिक संदर्भों में वर्गीकृत किया गया है प्रकृतिवादी दार्शनिक के रूप में, व्यक्तिवादी दार्शनिक के रूप में, समन्वयवादी दार्शनिक के रूप में, आदर्शवादी दार्शनिक के रूप में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रकृतिवादी दार्शनिक के रूप में, यानी वे प्रकृतिवादी थे। तेईसवां क्वेश्चन में हम लोग जाते हैं। एमिली नामक पुस्तक की रचयिता कौन है? Frederick Froebel, John Jacques Rousseau, Herbert Spencer या पेस्टोलॉजी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेईस का बी, यानी जॉन जैकस रूसो। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों चौबीसवें नंबर पे। रूसो एक एमिली को बनाया है। रूसो ने एमिली को बनाया है अपने पुस्तक का नायक, अपने पुस्तक का छात्र नायक, अपनी कल्पना का पात्र या कुछ भी नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अपनी पुस्तक का छात्र नायक। चलते हैं पच्चीसवें नंबर पे हम लोग। रूसो के अनुसार बाल्यावस्था में बालकों को ऐसी शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए जिनके द्वारा बालकों में हो। पहला ऑप्शन ऐन्द्रिक प्रशिक्षण, बौद्धिक प्रशिक्षण, चरित्र निर्माण, पारंपरिक ज्ञान।
तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ऐन्द्रिक प्रशिक्षण, बौद्धिक प्रशिक्षण, चरित्र निर्माण, पारंपरिक ज्ञान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, इसका सही आंसर होगा, यानी ऐन्द्रिक प्रशिक्षण। छब्बीसवां नंबर पर हम लोग जाते हैं। रूसो ने शिक्षा के तीन मूलभूत स्रोत बनाए हैं जो हैं प्रकृति, मनुष्य वस्तुएं, प्रकृति खेल वस्तुएं, प्रकृति माता पिता, प्रकृति घर विद्यालय। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर सही हो जाएगा प्रकृति, मनुष्य एवं वस्तुएं, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अब हम लोग चलते हैं सत्ताईसवें क्वेश्चन में। शिक्षा एक आनंददायक, यहाँ पर खाली जगह है, एवं उपयोगी जीवन विकास की प्रक्रिया है। ये किसने कहा था? जॉन जैकस रूसो का, जॉन ड्यूई का, जॉन हेनरिक पेस्टोलॉजी का, या उपयुक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से कोई नहीं, ऊपर वाले में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जॉन जैकस रूसो का, यानी ऑप्शन नंबर ए। अट्ठाईसवां नंबर है दोस्तों, क्रिया द्वारा सीखना ध्येय वाक्य है। ये किसने कहा था दोस्तों? जॉन हेनरिक पेस्टोलॉजी का, हर्बर्ट स्पेंसर का, जॉन जैकस रूसो का, इमैनुअल कोट का। पहला ऑप्शन है जॉन हेनरिक पेस्टोलॉजी का, दूसरा हर्बर्ट स्पेंसर का, तीसरा जॉन जैकस रूसो का और चौथा है इमैनुअल कोट का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, John Jacques Rousseau का। उनतीसवें क्वेश्चन में हम लोग जाते हैं दोस्तों, how गटरेट टीचर का टीचर हर चिल्ड्रन, इस पुस्तक में पेस्टोलॉजी ने किस मनोवैज्ञानिक शिक्षण सिद्धांत की व्याख्या प्रस्तुत की है? ऐन्द्रिक प्रत्यक्षीकरण की, आगमनात्मक शिक्षण विधि की, उपर्युक्त ए बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ए और बी दोनों, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Last question में हम लोग देखते हैं दोस्तों क्या है क्वेश्चन। जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट का मानना था कि संपूर्ण शिक्षा की जड़ है छात्र, शिक्षक, अभिभावक, समाज। तो संपूर्ण शिक्षा का जड़ कौन है दोस्तों? जॉन फ्रेडरिक हर्बर्ट के अनुसार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छात्र, ऑप्शन नंबर ए।
पहला क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि अर्थात सूझबूझ के द्वारा सीखने का सिद्धांत गेस्टलवादी मनोवैज्ञानिकों की देन है। यह सिद्धांत किसके लिए सर्वाधिक उपयोगी है? मंद बुद्धि बालकों के लिए, तीव्र बुद्धि बालकों के लिए, विकलांग बालकों के लिए या पिछड़े बालकों के लिए? तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा तीव्र बुद्धि बालकों के लिए।
क्योंकि दोस्तों सूझबूझ द्वारा जो सीखने का सिद्धांत प्रतिपादन जिन्होंने किया था, जर्मनी के गेस्टलवादी ने किया था। इस सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति अपनी संपूर्ण परिस्थिति को अपनी मानसिक शक्ति से अच्छी तरह समझ या सीख लेता है। तीव्र बुद्धि वाले बालकों के लिए यह अधिक उपयुक्त माना जाता है। चलते हैं दोस्तों दूसरे क्वेश्चन में। दूसरा क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक ने अधिगम सिद्धांत में पुनर्बलन पर सबसे पहले बल दिया? लेविन, स्किनर, हल या कोहलर? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा स्किनर। स्किनर ने सबसे पहले सबसे पहले बल दिया था दोस्तों पुनर्बलन पर। आ, इसके अनुसार व्यवहारिक अनुबंधन सीखने की वह विधि है जिसमें प्राणी उस व्यवहार को दोहराते हैं जिसका परिणाम सकारात्मक होता है। यानी आदमी वैसे ही काम को करता है जिसको जिसको करने के बाद उसे जो परिणाम परिणाम मिलता है वो सकारात्मक होता है और उस व्यवहार से बचता है जिसका परिणाम नकारात्मक होता है। यानी ऐसे काम नहीं करता है जिससे जो रिजल्ट आता है वो नकारात्मक होता है। चलते हैं दोस्तों तीसरे क्वेश्चन में। तीसरा क्वेश्चन है, विकास प्राणी में प्रगतिशील परिवर्तन है जो निश्चित लक्ष्यों की ओर निरंतर निर्देशित होता है। यह कथन निम्न में से किसका है? हार्लोक, जीन पियाजे, ड्रेवर या फ्रायड? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ड्रेवर, यानी ऑप्शन नंबर तीन। ड्रेवर के अनुसार दोस्तों ड्रेवर ने कहा था विकास वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से प्राणी निरंतर निरंतर आगे की ओर अग्रसर होता है एवं एक निश्चित लक्ष्य का निर्धारित करने हेतु प्राणी प्रगतिशीलता पूर्वक उसे प्राप्त करने की कोशिश करता है और वह लक्ष्य की ओर निरंतर बढ़ता रहता है। चलते हैं दोस्तों चौथे क्वेश्चन में। चौथा क्वेश्चन क्या है? बाल विकास के शैक्षिक निहितार्थ से संबंधित नहीं है। तो इनमें से कौन संबंधित नहीं है दोस्तों बाल विकास के निहितार्थ से? विद्यालय तथा समुदाय को जोड़ना, प्रातःकालीन विद्यालयी सभाओं को संबोधित करना, विद्यालय के बाग की देखभाल करना, या लास्ट ऑप्शन है पिछड़े और गंदे क्षेत्रों में लोगों की सेवा के लिए न जाना। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, यानी पिछड़े और गंदे क्षेत्रों में लोगों की सेवा के लिए न जाना। यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, शिक्षा न सिर्फ नैतिक मूल्यों को सृजित करने का काम करती है बल्कि यह मानवीय जीवन के मूल्यों को भी सिखाती है एवं स्वार्थ की भावना को पैदा करती है। बाल विकास के शैक्षिक निहितार्थ में यह भावना भी शामिल है कि बच्चे पिछड़े और गंदे क्षेत्रों में जाकर लोगों की सेवा करें एवं जन जागरण की भावना उत्पन्न करें, तभी शिक्षा प्राप्त करने का मूल उद्देश्य पूरा होता है। यानी दोस्तों ये जो ऑप्शन है चौथा नंबर, ये बाल विकास एवं शैक्षिक निहितार्थ से संबंधित नहीं है, क्योंकि इनके अनुसार हमें पिछड़े एवं गंदे क्षेत्र में भी जाके लोगों की सेवा करनी चाहिए। चलते हैं पांचवें क्वेश्चन में। पांचवा क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर एक अच्छे शिक्षक में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? पढ़ाने की उत्सुकता, धैर्य की दृढ़ता, विषयों के ज्ञान में दक्षता या शिक्षण पद्धतियों के ज्ञान की दक्षता। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी धैर्य और दृढ़ता। अब धैर्य एवं दृढ़ता क्यों है दोस्तों? क्योंकि प्राथमिक स्तर पर अच्छे शिक्षक में धैर्य और दृढ़ता का गुण होना अनिवार्य है, क्योंकि शिक्षा प्रदान करने हेतु एक शिक्षक में ये गुण बहुत महत्वपूर्ण होते हैं दोस्तों। पढ़ाने के प्रति समर्पित भाव एवं व्यापक होना जरूरी नहीं है। एक शिक्षक को व्यवहारिक तौर पर धैर्य एवं दृढ़ संकल्पी होना चाहिए, तभी वह सार्थक तरीके से शिक्षार्थियों को ज्ञान से परिचित करवा सकता है। यानी ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा। चलते हैं छठे क्वेश्चन में दोस्तों। छठा क्वेश्चन है, एक अच्छे शिक्षक के रूप में व्यक्ति को बुद्धि परीक्षण के परिणाम जानने के बाद निम्नलिखित में से किस व्यवहार से बचना चाहिए? परिणाम के आधार पर सुधार के लिए परामर्श देना, परिणाम के आधार पर कम बुद्धि वाले बच्चों का चयन कर उन्हें कठिन कार्य से करने से रोकना। तीसरा है बुद्धि परीक्षण का उपयोग अनुसंधान में बच्चों के व्यापक सहयोग लेने के लिए करना। और चौथा है शिक्षक को बुद्धि परीक्षण के परिणाम के आधार पर कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी परिणाम के आधार पर कम बुद्धि वाले बच्चों का चयन कर उन्हें कठिन कार्य करने से रोकना। यानी क्यों रोक रोका जाना चाहिए दोस्तों? क्योंकि एक अच्छे शिक्षक के रूप में व्यक्ति को बुद्धि परीक्षण के परिणाम जानने के बाद परिणाम के आधार पर कम बुद्धि वाले छात्रों या बच्चों का चयन कर उन्हें कठिन कार्य करने से रोकना चाहिए। एक अच्छे शिक्षक की यह पहचान होती है, क्योंकि वह कम बुद्धि वाले बच्चों का चयन कर उन्हें सार्थक व आसान तरीके से विषय के बारे में अवगत करवाए, ताकि वे अपने स्तर से उस विषय से अवगत हो सके। चलते हैं दोस्तों यहाँ पर सातवें क्वेश्चन में। सातवां क्वेश्चन है, बाल विकास एक क्षेत्र है जिसमें पहला ऑप्शन है मानव मूल्यों में परिवर्तन का अध्ययन किया जाता है। दूसरा है एक व्यक्ति के जीवन भर के व्यवहार की व्याख्या की जाती है। तीसरा ऑप्शन है व्यक्ति के व्यवहार की तुलना वयस्कों के व्यवहार से की जाती है। और चौथा है संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरी योग्यताओं के संबंध में एक बालक के निरंतर विकास की अध्ययन करता है।
तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, यानी संज्ञानात्मक, सामाजिक और दूसरी योग्यताओं के संबंध में एक बालक के निरंतर विकास का अध्ययन करना। क्योंकि दोस्तों बाल विकास को मानव के शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक स्थितियों का वृद्धि के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जो जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। समझे दोस्तों। चलते हैं आठवें क्वेश्चन में। आठवां क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत शिक्षा में किन दो तत्वों का विशेष महत्वपूर्ण माना गया है? रुचि और प्रयास, आवश्यकता एवं अभिप्रेरणा, तीसरा है व्यक्तिगत विभिन्नता एवं रुचि, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर वन, यानी रुचि एवं प्रयास। क्योंकि दोस्तों प्रगतिशील शिक्षा के अंतर्गत रुचि और प्रयास की शिक्षा के दो महत्वपूर्ण तत्व माने जाते हैं। विषय के प्रति रुचि एवं अथक प्रयास से ही शिक्षा प्रयोगधर्मी बन सकती है। रुचि एवं प्रयास से शिक्षा एक सकारात्मक प्रतिरूप बन जाती है। इससे लक्ष्यों को प्राप्त करना सरल हो जाता है। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों नौवें क्वेश्चन में। नौवां क्वेश्चन यहाँ पर है, आप अपनी आप अपनी कक्षा के बच्चों का सामाजिक एवं शारीरिक शारीरिक एवं संवेगात्मक विकास करना चाहते हैं, तो निम्न में से आप किसका चुनाव करेंगे? आप कक्षा को बंद कर सभी बच्चों को उनको घर भेज देंगे, बच्चों को विभिन्न प्रकार की खेल प्रक्रिया सिखाएंगे, तीसरा बच्चों को कक्षा में चुपचाप बैठकर पढ़ने कहेंगे तथा साथ ही आप भी चुपचाप बैठ जाएंगे, और चौथा है कक्षा में जाने वाली दैनिक गतिविधियों को बंद करा देंगे। तो क्या हो जाएगा दोस्तों इसका सही आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी बच्चों को विभिन्न प्रकार की खेल प्रक्रिया सिखाएंगे। अब क्यों हम लोग खेल प्रक्रिया सिखाएंगे दोस्तों? क्योंकि बच्चों का जो सामाजिक और सामाजिक, शारीरिक और संवेगात्मक विकास करने हेतु ये आवश्यक है दोस्तों खेल प्रक्रिया। इससे व्यवहारिक ज्ञान से अवगत हो जाते हैं बच्चे तथा प्राथमिक स्तर पर बच्चों के समुचित मानसिक विकास के लिए बहुत आवश्यक है। चलते हैं दोस्तों दसवें क्वेश्चन पे। दसवां क्वेश्चन है दोस्तों, विद्यालय का वातावरण उस उद्यान की भांति है जिसमें ऐसे वातावरण का निर्माण होता है जहां बालक की शक्तियों का स्वाभाविक विकास हो सके। यह मत किसका है? स्किनर, फ्रोबेल, रूसो या जीन पियाजे? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। और इस वीडियो में मैं मात्र दस क्वेश्चन ही ला रहा हूँ, इसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन भी है और आगे भी बहुत क्वेश्चन है, तो मैं वो क्वेश्चन बाद में कराऊंगा, लेकिन इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। तथा हमारे चैनल को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। बस आप लोगों से यही उम्मीद है मुझे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।